नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा आपके पेपर फर्स्ट के लिए कुछ खास एमसीक्यूज़ के बारे में। आप इन्हें मॉक टेस्ट जैसे प्रयोग कर सकते हैं। आपके सामने यहाँ पर एमसीक्यू है, मैं इनको अच्छे से डिफाइन करूँगा, बट उसके पहले आपको इसे अच्छे से पढ़ना है और समझना है कि संभावित उत्तर क्या हो सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि your own mental process is very important. आप कितना भी पढ़ लीजिए, कितने भी वीडियोस देख लीजिए, जब तक आप वास्तविक स्तर पर चिंतन नहीं करेंगे, मेंटल प्रोसेस नहीं करेंगे, तब तक आप अच्छे से नहीं सीख पाएंगे। तो आइए इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे, इन्हें सॉल्व करेंगे। आप हमारे साथ Jovial Study का जो टेलीग्राम चैनल है उससे जुड़ सकते हैं, मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और साथ ही साथ मैंने एनवायरनमेंट के कुछ खास प्रश्नों को अभी कुछ दिनों पहले डिफाइन किया था, उसका मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट किया है, आप उसे भी देख सकते हैं। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि हाइपोथेसिस शुड बी कॉन्सेप्चुअली, यानी किसी परिकल्पना को संकल्पनात्मक रूप से कैसा होना चाहिए। आपके सामने यहाँ पर ये चार ऑप्शन है, आप सोचिए और बताइए कि सही उत्तर क्या होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है that is option C, simple, clear and specific. आपने हाइपोथेसिस के बारे में पढ़ा होगा कि जब भी हम हाइपोथेसिस क्रिएट करते हैं तो हमारी जो हाइपोथेसिस है, जो परिकल्पना है, वो बहुत ही सिंपल, क्लियर और स्पेसिफिक होनी चाहिए, क्योंकि जितना ही आप आसानी से क्लियर करेंगे उतना ही आपको आपकी रिसर्च के लिए सर्टेन डायरेक्शन मिलती है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी परिकल्पना अर्थात हाइपोथेसिस सिंपल, क्लियर और स्पेसिफिक होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर कुछ basic characteristics of good hypothesis के बारे में यहाँ पर कुछ पॉइंट्स ऐड किए हैं। आप देखिए, जो भी हमारी परिकल्पना होती है वो कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी होनी चाहिए, यानी बिल्कुल उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। Verifiable and capable of being tested, यानी टेस्टेबल होना चाहिए, उसको टेस्ट किया जा सके ऐसी होनी चाहिए। स्पेसिफिक इन नेचर होनी चाहिए, उसका नेचर स्पेसिफिक होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम परिकल्पना कुछ बनाएं और करना कुछ चाहते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉन्ट्रडिक्शंस नहीं होना चाहिए, सिंपलिसिटी होना चाहिए। रिलेटेड टू अवेलेबल टेक्निक्स, जो भी आपके पास टेक्निक्स हैं उन सभी से संबंधित होनी चाहिए। Related to body of the theory, आप जो थ्योरी है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो ये कुछ यहाँ पर ये पॉइंट्स लिखे हैं, आप इन्हें भी याद रख सकते हैं। और देखिए, मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो ये क्वेश्चन क्रिएट किया गया है इसमें अभी आपके सामने ये ऑप्शन क्रिएट किए गए हैं। हो सकता है कि इन ऑप्शन के अतिरिक्त किसी और ऑप्शन को ऐड किया जाए, वो आपके इनमें से कोई हो सकते हैं। इसलिए आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है, क्योंकि सीधे-सीधे जो क्वेश्चन आप पढ़ते हैं वैसे ही क्वेश्चन परीक्षा में नहीं आते हैं। So you must have ओन अंडरस्टैंडिंग, आपको खुद की समझ होनी चाहिए, तो ये बेहद आवश्यक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है, इसमें कहा गया है कि peer group interaction in a classroom helps in, यानी कक्षा में जो समूह अंतःक्रिया होती है वो कैसे फ़ायदा करती है, उसका क्या बेनिफिट होता है। पीयर का मतलब होता है जो भी क्लास में ग्रुप होते हैं, पीयर का मतलब दोस्तों से भी होता है, यानी क्लास में जो भी ग्रुप हैं तो वो कैसे एक दूसरे को बेनिफिट करते हैं। आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, आप वीडियो को पॉज करके खुद से भी पता कर सकते हैं कि सही उत्तर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो इसमें करेक्ट आंसर है that is option A, concept understanding. होता क्या है कि जब भी क्लास में कुछ स्टूडेंट्स होते हैं, उनके साथी होते हैं, तो आपस में डिस्कस करते हैं, तो उनके कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग में उनको बहुत सहायता मिलती है। कॉन्सेप्ट का मतलब होता है अवधारणा, यानी अवधारणा को वो अच्छे से समझ पाते हैं। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है match the two sets given below. यहाँ पर आपको दो सेट दिए गए हैं, सेट एक और यहाँ पे सेट दो, हमें इनको मैच करना है। एक तरफ आपसे कहा गया है लेवल्स ऑफ मेजरमेंट, यानी मापन के स्तर, और इसके बाद कहा गया यहाँ पे इसके गुण, प्रॉपर्टीज़। तो हमें यहाँ पर मैच करना है कि कौन सी चीज़ किससे मैच होगी। देखिए जो ये आपका लेवल ऑफ मेजरमेंट है, इसके बारे में जो प्रॉपर्टीज़ हैं और भी जो चीज़ें हैं, मैं इसको पहले एक वीडियो में बेहद ख़ास तरीके से डिफाइन किया था। तो आज ये प्रश्न उसी से है, आप मैच करके बताइए कि क्या हो सकता है। यहाँ पर लेवल ऑफ मेजरमेंट में आपको नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और रेशियो दिया गया है। यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टीज दी गई है। वैसे मैं बताऊं, अगर आपको याद होगा तो थोड़ा सा प्रयास कीजिए, जैसे इनके नाम हैं उसी के अकॉर्डिंग इनकी प्रॉपर्टीज़ हैं। ओके, तो इसको आगे डिफाइन करने से पहले मैं आपको यहाँ पर इस इमेज को समझाना चाहूँगा। देखिए नॉमिनल जो लेवल होता है उसमें जब भी हम वेरिएबल्स होते हैं उनके नाम बताते हैं, यानी नॉमिनल का मतलब होता है नाम, केवल नाम को डिफाइन करते हैं। अगर ऑर्डिनल की बात आती है इसमें नेम होता है प्लस ऑर्डर भी शामिल होता है, और अगर इंटरवल आता है तो इसमें नेम भी शामिल होता है, ऑर्डर भी शामिल होता है, और एक प्रोपोर्शनेट जो इंटरवल होता है वो भी शामिल होता है, एक अनुपातिक स्तर भी इसमें शामिल होता है। और अगर रेशियो की बात आती है इसमें नेम भी होता है, ऑर्डर भी होता है और प्रोपोर्शनेट इंटरवल भी होता है, और इसमें एब्सोल्यूट जीरो भी होता है। ध्यान रखिए एब्सोल्यूट जीरो आपका रेशियो लेवल पर होता है, इसके पहले नहीं होता है। तो इसे समझते हुए अब हम यहाँ पर जो मैचिंग है इसे करेंगे।
तो नॉमिनल केवल इसमें क्या होता है, नाम होता है, यानी क्लासिफिकेशन हो सकता है इसमें, है ना, क्लासिफाइड कर सकते हैं चीज़ों को अलग-अलग करने के लिए। तो इसमें आपका मैचिंग आएगा तीसरे से, यानी क्लासिफिकेशन से, यानी हम चीज़ों को नाम में बांट के अलग-अलग कर लेते हैं। इसके बाद दूसरा है आपका ऑर्डिनल। तो ऑर्डिनल में आपका आएगा क्लासिफिकेशन एंड ऑर्डर, यानी इसमें नॉमिनल भी होता है और ऑर्डर भी होता है। इसके बाद आपका जो सी है इंटरवल, तो आपका इंटरवल आएगा किसमें, दूसरे में। क्लासिफिकेशन हो गया, ऑर्डर हो गया और इक्वल यूनिट्स हो जाती हैं, इंटरवल हो गया। अनुपातिक आपका पहला बचेगा यहाँ पे, क्लासिफिकेशन हो गया, ऑर्डर हो गया, इक्वल यूनिट हो गया और एब्सोल्यूट जीरो हो गया। तो इस तरह से आपको ये मैच करना है। देखिए एक आपका कॉन्सेप्ट है लेवल ऑफ मेजरमेंट, और अगर आपको ये पूरी तरह से नहीं आता है तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, या फिर इनमें से आप पूरी तरह से नहीं जानते हैं, कोई बात नहीं, अगर दो तीन कॉन्सेप्ट को ही जानते हैं तब भी आप कर सकते थे, क्योंकि आपको तीन पता है, तीन मैच करके चौथे जो बचेगा उससे मैच कर देंगे। लेकिन फिर भी इस क्वेश्चन को और तरीके से पूछा जा सकता है। आपको बेसिक लेवल ऑफ मेजरमेंट के सभी लेवल आने चाहिए, उनके प्रॉपर्टीज़ आने चाहिए। यह बहुत ही आसान है, एक बार समझ लेंगे फिर कभी नहीं भूलेंगे। जैसा नाम है वैसा ही इनका काम है। यहाँ पर मैंने जो ये इमेज सेटअप की है आप इसे अच्छे से याद करिएगा, because इसी के बेस पे सारा खेल है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है ये भी आपको मैचिंग करना है, सेट ए सेट बी, ये मीडिया है यहाँ पर और यहाँ पे ट्रांसमिशन कम्युनिकेशन ये है। तो मैच करना है कि जो ऑडियो है या एडवर्टाइजिंग है, इंटरनेट है, न्यूज़पेपर है, इनका मैचिंग किससे होगा। तो बहुत ही आसान है। ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमें क्या करना होता है, जो चीज़ें पहले आती हैं उनको हम पहले मैच कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए इंटरनेट आपके लिए बहुत ही आसान है, और इंटरनेट आपने सुना होगा ये आपका बैंड विथ से संबंध होता है। ओके, अब बात आती है ऑडियो की। ऑडियो आपका फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन से संबंधित है। अगर आपने इसे कहीं बुक में ना पढ़ा हो पर्टिकुलर यूजीसी नेट परीक्षा के लिए, लेकिन आपकी पहले से आपके पास नॉलेज होती है, आपने अपनी बारहवीं क्लास टेंथ क्लास के दौरान ये चीज़ें पढ़ी होती हैं, सो इट इज़ नॉर्मल. ज़रूरी नहीं होता है कि जो बुक में आपके यूजीसी नेट की बुक में जो लिखा है वही पूछा जाए, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब आपके ओवरऑल जो लर्निंग है उस पर डिपेंड करता है कि आपको चीज़ें कैसे कैसे याद रही हैं। तो वैसे ही हमें अपनी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करना है। तो यहाँ पर दो मैचिंग हो गई। अब इसके बाद आता है, बचा है आपका एडवर्टाइजिंग और बचा है आपका न्यूज़पेपर। तो ध्यान रखिए जो आपका न्यूज़पेपर होता है ये आपका संबंधित होता है लीनियर कम्युनिकेशन से, और जो आपका एडवर्टाइजिंग है ये आपका है नॉन पर्सनल कम्युनिकेशन। ओके, इस तरह से आपका मैच हो गया। तो ऐसे ही आपको चीज़ों को करना है। वैसे यहाँ पर मैंने आपके साथ कोई ऑप्शन शेयर नहीं किए हैं, लेकिन जब आप मैच कर लेंगे तो फिर आप ऑप्शन को भी सही कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जिसमें कहा गया है कि सिम, सिम का अर्थ क्या है? एस I am SIM आप जो अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करते हैं और हो सकता है कि आप इसका मतलब जानते भी होंगे। सिंपल सी बात है, इसका फुल फॉर्म बताना है। सिम का फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। ओके, इसका बी आपका उत्तर सही है। और इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है कि which one of the following is known as fourth estate, यानी चौथा स्तंभ किसे कहा जाता है। I think यह प्रश्न बहुत ही आसान है, आप सभी लोग इसे जानते होंगे, तो इसे मैं नहीं बताने वाला हूँ। आप कमेंट करेंगे और जिसको नहीं आता है तो आप कमेंट में जाकर देख लेना, आपके साथियों ने इसे बता दिया है। ओके, चौथा स्तंभ आज इसके बारे में बहुत चर्चा होती है, क्या हालत हो गई है हमारे कंट्री में इसके, इसको लेकर, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपने निश्चित ही सुना होगा। इसके बाद यहाँ पर एक और प्रश्न है, तो इसे देखते हैं। इसमें कहा गया है कि शोध समस्या का निरूपण किस पर निर्भर करता है, यानी formulation of a research problem depend upon. तो यहाँ पर क्या है कि इस क्वेश्चन में कुछ आपको ये पॉइंट्स दिए गए हैं और इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन में से बताना होगा कि कौन कौन से पॉइंट सही हैं। तो हम क्या करने वाले हैं कि इस क्वेश्चन में हम देखेंगे कौन कौन से नहीं हैं, यानी रिसर्च प्रॉब्लम के फॉर्मूलेशन में कौन कौन से निर्भर नहीं करते हैं, पहले हम ये फाइंड कर लेंगे तो बचेंगे कौन कौन से जो निर्भर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप सोचिए, जब भी हम रिसर्च फॉर्मुलेट करते हैं तो उस समय इस फैक्टर को क्या हम शामिल करते हैं, what negative factors to research upon, यानी शोध के नकारात्मक घटक कौन से हैं? नहीं, हमें जो रिसर्च करनी है कितनी भी कॉम्प्लेक्स हो, कितनी भी कठिन है, तो इसमें ऐसा कोई पॉइंट नहीं है कि नेगेटिव वाली बात करें। सीधा सा हमें जो हमारा प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग हम अपनी रिसर्च करते हैं। और इसके बाद यहाँ पर इस पॉइंट को देखिए, reasons for unlimiting the study, यानी अध्ययन को असीमित करने के कारण, ये भी आपका इसमें शामिल नहीं है। इसके बाद एक दो तीन छः ये ऐसे पॉइंट हैं, फिर से देखिए one two three and six, यानी what is the object behind the researcher choice, एक ये आपका रिसर्च फॉर्मुलेशन के टाइम पे आपका ये बेस होता है, उद्देश्य क्या है, विशिष्ट प्रश्न क्या है, आपका कॉन्सेप्चुअल मॉडल क्या है और परिकल्पना का निर्माण, ये सारी चीज़ें रिसर्च फॉर्मुलेशन के दौरान ये बहुत ही काम आती हैं। तो ये आपका एक दो तीन और छः ये आपका सही होगा, तो जब ऑप्शन होंगे आपके सामने तो वहाँ पर आप इसे सही करेंगे। Okay, so thanks for watching this video. आज इतने ही प्रश्न, फिर से आपको नेक्स्ट नए प्रश्न मिलेंगे। आप मेरे साथ जुड़े रहें, टेलीग्राम को अवश्य ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको बहुत कुछ मिलेगा। ओके, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।